आईटीआई और पॉलीटेक्निक के सभी छात्रों का scholarship status शो होने लगा है। जो भी छात्र scholarship का फॉर्म भरे थे, यूपी scholarship का फॉर्म, वो सभी छात्र अपना यूपी scholarship का स्टेटस देख लें, जिसमें आपकी जो भी गलतियां रहेंगी वो पता चल जाएंगी, आप उनका करेक्शन करवा सकते हैं। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं किस तरह से आपको अपना स्टेटस देखना है मोबाइल में, तो वीडियो पूरा लास्ट तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा यूपी scholarship से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। साथ ही वीडियो को शेयर और लाइक जरूर से कर दीजिएगा। आप लोग अपने मोबाइल में यूपी scholarship का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर लेंगे, जिसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है उस पर क्लिक करेंगे तो आप सीधे इस पेज पर आ जाएंगे, जो कि आपकी मोबाइल स्क्रीन पर दिख रहा होगा। मैं मोबाइल में ही ओपन करके दिखा रहा हूँ क्योंकि स्टूडेंट के पास ज़्यादातर मोबाइल ही रहता है। उसके बाद आप स्टूडेंट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, जो स्टूडेंट लिखा है उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर तीन चीज़ें खुलेंगी, registration, fresh login, renewal login. जो भी छात्र फर्स्ट ईयर या फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट है उनका फ्रेश लॉगिन होगा, और जो सेकेंड ईयर या सेकेंड सेमेस्टर के स्टूडेंट है उनका रिन्यूअल होगा। तो आप अगर फ्रेश के हैं तो फ्रेश पर क्लिक करिए और रिन्यूअल के हैं तो रिन्यूअल पर क्लिक करिए। हम फ्रेश स्टूडेंट का ओपन कर रहे हैं तो फ्रेश पर क्लिक करेंगे। फ्रेश पर आप लोग थोड़ी देर दबाकर रखिएगा। फ्रेश पर जब थोड़ी देर दबाकर रखेंगे तो आपके सामने इस तरह से ओपन हो जाएगा। इसके बगल में जो खाली जगह है आप कहीं भी क्लिक कर दीजिए ताकि ये स्क्रीन हट जाए। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर कुछ चीज़ें खुल जाएंगी, जिससे post matric, pre matric, intermediate और post matric other than inter student. जो भी बारहवीं के बाद के स्टूडेंट हैं, यानी आईटीआई, बीए, बीएससी, जो भी छात्र हैं वो post matric other than inter student पर क्लिक करेंगे। Post matric other than student पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपना registration number, date of birth, password और कैप्चा कोड डालकर सबमिट करना होगा। अगर आप लोगों ने फॉर्म दुकानदार से भरवाया था तो दुकानदार से आप लोग अपना पासवर्ड ले लीजिएगा और रजिस्ट्रेशन नंबर भी। पासवर्ड रजिस्ट्रेशन नंबर डालकर सबमिट करते हैं। उसके बाद का प्रोसेस हम आप लोगों को दिखा देते हैं। मैंने registration number, date of birth और अपना पासवर्ड डाल दिया है, साथ ही कैप्चा कोड भी डाल दिया है। अब सारी चीज़ें डालकर सबमिट पर क्लिक कर देते हैं। सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह से ओपन हो जाएगा, जहाँ पर आपके कॉलेज का नाम वगैरह रहेगा ऊपर, और बगल में आप यहाँ पर थ्री डॉट दिख रहा होगा, तीन डंडी छपी हुई होगी, उसी पर क्लिक करेंगे स्टेटस देखने के लिए। उसके बाद सबसे नीचे आएंगे चेक करंट स्टेटस, इस पर क्लिक कर देंगे, आपके सामने स्टेटस शो हो जाएगा। अगर आपके सामने स्टेटस नहीं शो होता है तो यहाँ पर ऊपर में जहाँ पर एरो गया है वहाँ पर कुछ पॉपअप ब्लॉक वगैरह का ऐसा नोटिफिकेशन आएगा, तो आप लोग पॉपअप शो कर दीजिएगा। उसके बाद आप लोगों का स्टेटस शो हो जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आपके फॉर्म में जो भी गलतियाँ रहेगी करंट स्टेटस में दिखाई दे जाएंगी। जैसे कि इस छात्र का देख लीजिए आप, रिजेक्ट हो गया है, बैंक की तरफ से रिजेक्ट कर दिया गया है, इसका आधार वगैरह लिंक नहीं किया गया था। तो आप लोग अपना स्टेटस चेक कर लीजिए, जो भी गलती हो वो करेक्शन हो जाएंगी। मैं बताऊंगा किस तरह से करेक्शन करना है वीडियो बनाकर। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपना स्क्रीनशॉट अगर कोई गलती है तो टेलीग्राम में भेज सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।